Hello friends, welcome to U P S C NITI. जी आज हम एक ऐसे टॉपिक पे डिस्कशन करने जा रहे हैं जो हमने आज that is seventh April two thousand seventeen को हमारे एक क्वेश्चन में देखा था, जो था साकार ऐप जो इसरो द्वारा बनाया गया है, जिसमें उन्होंने यूज़ किया है ऑगमेंटेड रियलिटी इस टेक्नोलॉजी का। तो देखते हैं ऑगमेंटेड रियलिटी टेक्नोलॉजी क्या है, लेकिन ऑगमेंटेड रियलिटी जानने के लिए हमें सबसे पहले वर्चुअल रियलिटी क्या है ये जानना पड़ेगा। सो स्टार्ट करते हैं। वर्चुअल रियलिटी क्या होता है कि यहाँ पे ना वर्चुअल रियलिटी में आपको एक ऐसा हेडफोन हेडसेट जो है, वीआर हेडसेट कहते हैं उसको, हेडसेट यूज़ करना पड़ेगा अपने मतलब सर पे माउंट करना पड़ेगा जो, और इसके साथ साथ एक कोई जो डिवाइस है लाइक मोबाइल, ये आपको इस हेडसेट में माउंट करना होगा। और जब भी आप ये माउंट करेंगे तो जो कुछ भी उस डिवाइस पे चल रहा होगा लाइक मूवी या फिर गेम या फिर पिक्चर्स और साउंड वगैरह, ये आपको लगेगा कि ये हमारे सामने ही हो रहा है। ऐसे मतलब आप जो अगर आप मूवी देख रहे हो तो आपको ऐसे लगेगा कि मूवी आपके सामने बहुत ही बड़े स्क्रीन पे चल रही है, और अगर वो थ्री डी सपोर्टेड होगी तो ऐसे लगेगा आपको कि ये थ्री डी है। ठीक है, तो ये होता है वर्चुअल रियलिटी के बारे में। ये देखिए ऐसा ही है। अब देखते हैं कि ये वीआर हेडसेट है। ठीक है, ये हो गया वीआर हेडसेट, और ये हमने अपना जो डिवाइस है कंसिडर कीजिए, यहाँ पे हमने मोबाइल अपना जो है वो यहाँ पे माउंट कर दिया। यहाँ पे ऐसे दो हमारे दो दोनों आंखों के लिए यहाँ पे ऐसे दो मैग्नीफाइंग स्क्रीन्स होती है। ये देखिए, ये ऐसे दो मैग्नीफाइंग स्क्रीन्स होती है, और जब हम यहाँ पे अपना मोबाइल जो है वो ऐड करेंगे तो मोबाइल पे ऐसी दो अलग अलग स्क्रीन्स तैयार हो जाती है। देखिए ये दो अलग अलग स्क्रीन्स है जो हमने एक गैजेट थ्री सिक्सटी इस साइट से ली थी जी। ये जो दो स्क्रीन्स है वो हमें मतलब ऐसे मैग्नीफाइंग लेंस से ऐसा प्रोजेक्शन करती है कि हम हमें लगता है कि हम ये पूरी एक जो नई स्क्रीन है वो हमारे सामने ही कोई एक मूवी या फिर पिक्चर जो है वो दिखा रही है, ऐसा हमें इसमें लगता है। अगर आप कंसिडर आप वीआर हेडसेट और फोन आपने अपने सिर पे माउंट किया है और आप जो ताजमहल का अगर व्यू देख रहे हो और आपके फ़ोन में गायरोस्कोप नाम का एक जो सेंसर है वो है, तो अगर आप ऐसे अपना सर ऊपर नीचे हिलाते हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि आप ताजमहल जो है वो ऊपर से नीचे तक देख रहे हैं, या फिर अगर आप साइड में अपना मुंह फेरते हो तो ऐसा लगेगा कि आप ताजमहल के बाकी साइड में देख रहे हो। ऐसा होता है। और पिछले दिनों ना ऐसा ही एक जो कुछ मतलब मैसेज आता था व्हाट्सएप पे जिसमें थ्री सिक्सटी डिग्री हमें पेरिस का जो एफिल टावर है इसके बारे में दिखाते थे। अगर वही अगर आप इमेज जो है वो थ्री डी हेडसेट से देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप वहाँ पे मतलब एफिल टावर के सबसे ऊपर खड़े हो और सिर्फ आंखों को हिला के या फिर आपका जो सिर हिला के आपको ऐसा लगेगा कि आप एफिल टावर जो है वो उसके सभी साइड में देख रहे हो। ठीक है, तो ये हो गया वर्चुअल रियलिटी के बारे में। तो ये जब वर्चुअल रियलिटी जब मतलब बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में था ना, तो एक ऐसा जोक भी आया था कि हमें जब हम छोटे थे तो हमें घर वाले कहते थे कि टीवी के ज़्यादा पास मत बैठो, टीवी से आंखें ख़राब हो जाएगी। लेकिन अभी हमें टीवी देखने के लिए मतलब टीवी के पास बैठने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हमारा वीडियो डिवाइस है वही हमारे आंखों के सामने आ गया है। ऐसा ये था एक जोक। तो अब देखते हैं ऑगमेंटेड रियलिटी क्या है। ऑगमेंटेड रियलिटी में क्या होता है, तो it is a live और डायरेक्ट और indirect view of physical real world environment whose elements are augmented by computer generated sensory input such as sound, video, graphics और G P S data। मतलब इसमें भी क्या होता है कि हो सकता है कि इसमें आप कोई हेडसेट माउंट किया किया हो आपने या फिर नहीं किया हो, लेकिन जो मतलब ये डिवाइस पे डिपेंड करता है कि किस तरह का डिवाइस आप यूज़ कर रहे हो। अगर कंसिडर कीजिए जो आपने मोबाइल आपने है अपने हाथ में पकड़ा है और मोबाइल में ये ऑगमेंटेड रियलिटी के लिए कुछ जो कुछ भी सॉफ्टवेयर वगैरह है वो चल रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा कि ऐसे आपने मोबाइल जो है वो आप ग्राउंड पे खड़े हो, सामने एक बिल्डिंग है और आपने हाथ में मोबाइल रखा है, तो मोबाइल जो बिल्डिंग है ऐसे लगेगा, प्रोजेक्शन ऐसे आएगा मोबाइल में आपके कि उस बिल्डिंग से कोई ना कोई लाइक एनिमल जो है वो बाहर आ रहा है, कोई ड्रैगन बाहर आ रहा है, या फिर सडनली वो बिल्डिंग जो है वो कोलैप्स हो रही है। ऐसा आपको मतलब ये वर्चुअल वर्ल्ड में सिर्फ दिखेगा, मतलब आपके मोबाइल पे दिखेगा, लेकिन जो रियल वर्ल्ड है उसमें ऐसा कुछ होगा नहीं। तो ये होता है ऑगमेंटेड रियलिटी। ऑगमेंटेड रियलिटी जो है वो हमारे रियल वर्ल्ड को वर्चुअल वर्ल्ड को, इन दोनों को ही कनेक्ट करके हमें एक जो एक मतलब अलग ही वर्ल्ड में लेके जाता है, ऐसा होता है ये ऑगमेंटेड रियलिटी। और वर्चुअल वर्ल्ड में क्या था, तो सिर्फ हम वर्चुअल वर्ल्ड में जाते हैं, हमारे रियल वर्ल्ड का उससे कोई भी रिलेशन नहीं होता वर्चुअल रियलिटी में, ठीक है। So as a result technology functions by enhancing one's current perception of reality. तो ये तो हमने बता दिया कि देखिए कि सामने कोई बिल्डिंग थी, वो डायरेक्टली ऐसे आपको लगेगा कि वो कोलैप्स हो गई या फिर उससे कोई मॉन्स्टर सामने आ गया, तो ये तो हमारे परसेप्शन पे डिपेंड करता है और ये वीडियो जो सॉफ्टवेयर होगा उस पर डिपेंड करता है कि ये हमें क्या दिखाएगा। And next is augmented reality brings out the component of the digital world into person's perceived real life. Digital world के जो कंपोनेंट होते हैं वो हमारे रियल लाइफ में आ रहे हैं ऐसा हमें लगता है। One example of such is A R helmets for construction workers which display information about the construction site. ये मैं आपको बताता हूँ आगे, मतलब एक इमेज जो है इसके बारे में हमने ऐड की है। तो ये देखिए ऑगमेंटेड रियलिटी क्या है। तो सबसे पहले कंप्यूटर और मोबाइल जिसमें हम डाटा जनरेट कर सकते हैं ऐसा ऑगमेंट। Then reality, reality में क्या है तो फिजिकल वर्ल्ड जो है वो हमारा that is reality, और इनको जब कंबाइन करेंगे तो ये बन जाएगा ऑगमेंटेड रियलिटी। ये देखिए यहाँ पे अभी ये हमने मोबाइल ऐसा सामने रखा है और यहाँ पे कोई बिल्डिंग है और यहाँ पे ऐसे लग रहा है कि एक शार्क जो है वो हमें मतलब हमारे स्क्रीन पे आ रहा है। तो ऑब्वियस है ना कि अगर आप स्काई में देख के अगर मोबाइल अपना अपना आपके आपके हाथ में है तो थोड़ी ना शार्क आएगा, लेकिन ये ऑगमेंटेड रियलिटी रियलिटी के बदौलत हो सकता है, ठीक है। तो बाकी इमेजेस देखिए, ये देखिए यहाँ पे कुछ है नहीं, मतलब सिर्फ एक छोटा सा कुछ उन्होंने कार्डबोर्ड का पीस रखा हुआ है और उस पर इन्होंने मोबाइल से ऐसे कुछ जनरेट किया कि यहाँ पे लगता है कि ये सॉफ्टवेयर ने ऐसे जनरेट किया कि यहाँ पे लगता है कुछ हमने रखा हुआ है, ये कुछ क्या है ये मुझे भी पता नहीं चला था। ये देखिए यहाँ पे सिर्फ एक कार्डबोर्ड है और यहाँ पे इन्होंने ऐसे बनाया है कि लाइक यहाँ पे बाइक खड़ी है। साथ ही साथ जो है ना आजकल ये ऑगमेंटेड टेक्नोलॉजी कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं कि कंसिडर कीजिए कि आपका पूरा एक घर है जो पूरा खाली है और यहाँ पे आपको अच्छे से फर्नीचर डेकोरेट करना है, तो कैसे कर सकते हो? तो डायरेक्टली ये ऐसे लैपटॉप पे ही, जो मतलब लैपटॉप या फिर जो टैबलेट पी सी होगा उस पर ऐसे दिखा सकते हैं कि यहाँ पे ये हमने यहाँ पे ऐड किया तो ये कैसा लगेगा वगैरह वगैरह, ऐसे यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ पिछले दिनों एक वीडियो आया था कि जिसमें क्या होता था कि एक मतलब आपको ड्रेस खरीदना है तो आप सिर्फ एक सामने ऐसे एक जो डिवाइस होता था ऑगमेंटेड रियलिटी वाला, उसके सामने आपको खड़े रहना है और जो कोई भी आपको उसमें से कपड़ जो कोई आपको ड्रेस पसंद आ रहा है वो सिर्फ इस पर टिक करेंगे तो वो आपको पता चल जाता था कि ये ड्रेस जो है वो अपने ऊपर कैसा लगेगा। तो ये जो सब कुछ है वो है ऑगमेंटेड रियलिटी के बारे में। इस ऑगमेंटेड रियलिटी को आप ऐसे जो विजूज, ये जो कोई कंपनी का एक जो हेडसेट है ऑगमेंटेड रियलिटी हेडसेट, वो यूज़ करके भी आप देख सकते हो। कंसिडर जी ये जो डिवाइस है ये आपने अगर अभी पहना हुआ है तो आप यहाँ पे जा रहे हो तो ये देखिए कि आपको पता चल जाएगा कि ये टैक्सी ऑक्यूपाइड है या नहीं है, यहाँ पे क्या चल रहा है, ये बस कहाँ से आ रही है और कहाँ पे जा रही है, ये जो बिल्डिंग है इसके बारे में जो कुछ रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको चाहिए ये पता चल जाएगी। साथ ही साथ फेसबुक जो अगर आपका ये हेडफोन जो है वो मोबाइल से कनेक्ट है तो फेसबुक पे आपके कौन से नोटिफिकेशन आए, कॉल आया तो वो आपको पता चल जाएगा। जी आपने आयरन मैन मूवी देखी होगी, उसमें जो टोनी स्टार्क जो है उनके सामने ऐसे नज़रों के सामने कंटिन्यूसली कुछ स्क्रीन जो होती है वो जनरेट होती रहती है। तो ये सब जो है वो ऑगमेंटेड रियलिटी का ही एक हिस्सा है, ठीक है। अब बाकी बातें जो है वो देख लेते हैं। ये देखिए ये जो ऑगमेंटेड रियलिटी अभी बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में क्यों आ गया था, मतलब पिछले साल न्यूज़ में क्यों आया था, तो जी पोकेमॉन गो नाम से एक गेम आया था जिसने ऑगमेंटेड रियलिटी को मतलब अभी हर सभी लोगों के सामने लेके आ गए थे वो। ये देखिए यहाँ पे ये एक हमारा रियल वर्ल्ड, ये ये रहा हमारा रियल वर्ल्ड और यहाँ पे ये वर्चुअल वर्ल्ड क्रिएट हो गया। अब थोड़ी ना कोई ऐसा ये कुछ जो कुछ भी पोकेमॉन होगा ये हमारे घर में होगा, लेकिन ये हमारे रियल वर्ल्ड को हमारे वर्चुअल वर्ल्ड के साथ कनेक्ट कर देता है और ये होती है ऑगमेंटेड रियलिटी टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है, तो वर्चुअल रियलिटी जो है वो रिप्लेस करता है रियल वर्ल्ड को विथ स्टिमुलेटेड वन, ठीक है। स्टिमुलेटेड वन लाइक कोई मूवी देख रहे हो तो वो आपको मतलब पूरी ऐसे नज़रों के सामने आ जाएगी कि आपको लग रहा है आप वहीं पे हो। आपने अगर ग्रेविटी मूवी, ऐसे ग्रेविटी जो मूवी आई थी कुछ तीन चार साल पहले, वो अगर इस we are technique से यूज़ करेंगे तो आपको लगेगा कि आप ही लाइक अभी यूनिवर्स में हो, ऐसा आपको लगेगा। और ऑगमेंटेड रियलिटी में क्या होता है It is conventionally in real time and senses and semantic context with environmental elements such as sports scores or T V during a match। जो हमने देख बताया कि आपके सामने ही एक मतलब रियल वर्ल्ड और वर्चुअल वर्ल्ड दोनों को कंबाइन करके कुछ जो एलिमेंट है वो जनरेट किए जाएंगे ऑगमेंटेड वर्ल्ड ऑगमेंटेड टेक्नोलॉजी में, ठीक है। तो ये देखिए, ये हो गया वर्चुअल वर्चुअल रियलिटी और ये हो गया ऑगमेंटेड रियलिटी। यहाँ पे ये देखिए इन्होंने ये ऐसा सब कुछ जो है वो ऑगमेंटेड रियलिटी की वजह से जनरेट किया है, ठीक है। तो अब आते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ कि साकार क्या है। साकार जो है वो इसरो ने बनाया गया एक ऑगमेंटेड रियलिटी एप्लीकेशन है जो एंड्रॉइड डिवाइसेस के लिए अभी तक यूज किया जा रहा है। साथ ही साथ this application shows live camera view on your device to represent a physical world and virtual object video clips are superimposed on live camera view upon pointing the device camera at a trigger card। ये ट्रिगर कार्ड जो है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। The combined view of camera and virtual object appears to tightly coupled on the device screen। मतलब होता क्या है कि अगर आप अपना मोबाइल जो है वो इस ट्रिगर कार्ड के सामने, ट्रिगर कार्ड क्या है मैं आपको अगली साइड में बताता हूँ, ये ट्रिगर कार्ड के सामने अगर आप अपना मोबाइल रखोगे तो जो ऐप, जो ये जो साकार ऐप है उसमें से कुछ वीडियो स्टार्ट हो जाएगा, साथ ही साथ कुछ हमें ऑब्जेक्ट जो है वो दिखाई देने लगेंगे। ऐसा ये साकार ऐप है, ठीक है। तो the virtual objects can consist of three D models, three D models वो दिखा सकते हैं, साथ ही साथ वीडियोस दिखा सकते हैं या फिर एनालॉजी जो इमेजेस है वो दिखा सकते हैं, ठीक है। और ये किसके द्वारा बनाया गया है? डी ई सी यू। ये क्या है? डेवलपमेंट एजुकेशन कम्युनिकेशन यूनिट, जो इसरो के अंडर आता है, ठीक है। तो ये देखिए ये कैसे मतलब काम करेगा कि इनको कुछ काम करना है तो ये अगर आप सिर्फ मोबाइल ऐसे सामने रख दिया तो मैप्स वगैरह सब कुछ जनरेट हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने कुछ बनाया है और पूरा ये देखिए यहाँ पे कितना बनाया है और इस ऑगमेंटेड रियलिटी से इतने स्क्रीन पे कितना बन चुका है। साथ ही साथ मैप्स वगैरह और हमारी जो बाकी एनालिटिकल इन्फॉर्मेशन है वो भी इस तरह से हमें हेल्पफुल हो सकती है। तो देखिए ये जो हमारा साकार ऐप है ये इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है कि एक लाइव कैमरा होता है जो आप आपको आ, मतलब ऐप जब आप यूज़ करेंगे तो वो स्टार्ट हो जाएगा और उससे थ्री डी मॉडल्स वीडियो जो है वो दिखाए जाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको ट्रिगर कार्ड जो है उनकी ज़रूरत होगी। ये ट्रिगर कार्ड क्या है, ये उन्होंने अप, अपनी जो वेबसाइट है इसरो की उस पर बताया गया है। मैं जो इसकी लिंक जो है वो आप डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये ट्रिगर कार्ड को यूज़ करेंगे जब आप भी मोबाइल अपने साकार ऐप को ओपन करके ट्रिगर कार्ड जब आप देखोगे तब कुछ वीडियो या फिर साथ ही साथ कुछ ऑब्जेक्ट जो है वो आपके सामने आ जाएंगे। तो this application serve as another milestone of ISRO and it will help in making people aware about the project and about ISRO. Users can view the live events at any place including floods or another uh, or other disasters taking place in country. तो ये इसरो ने इस मेन ये एम है इनका कि फ्लड्स वगैरह इस डिजास्टर सिचुएशन में भी आप कहाँ पे वहाँ पे बैठ के देख सकते हो। तो ये ऐप जो है वो मैंने ये वीडियो बनाने के लिए अभी इंस्टॉल किया था। ये देखिए ये साकार ऐप है यहाँ मेरे मोबाइल में और ये मैंने अपने लैपटॉप का यहाँ से मतलब जी ऑगमेंटेड रियलिटी इस टेक्निक का यूज़ करके अभी ये मैं कर रहा था। ये देखिए, ये यहाँ पे ये ट्रिगर कार्ड है जो हमने पहले देखा था ना, ये ट्रिगर कार्ड जो है वो बहुत ही ज़रूरी होते हैं। आपने अगर एक Times of India I think ये पेपर जो होता है वहाँ पे उनका एक ऐप है अलाइव नाम से, वहाँ पे ना ये ट्रिगर कार्ड जो है वो अलाइव उसमें यूज़ करते हो। मतलब उसमें क्या होता है कि अगर आप मोबाइल जो है उससे वो अलाइव कार्ड जो है टाइम्स ऑफ इंडिया का वो स्कैन करोगे तो जो कुछ भी अलाइव के साथ अगर कभी किसी पर्सनैलिटी का इंटरव्यू होगा वो डायरेक्टली ऐसे स्टार्ट हो जाता है। वो भी एक ऑगमेंटेड रियलिटी का ही प्रकार है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे ये ट्रिगर कार्ड है, जब मैंने मोबाइल उस पर मोबाइल उस पर जब जूम किया तो ये देखिए ये ऐसे ट्रिगर जो था वो मतलब मुझे थ्री डी इंफॉर्मेशन यहाँ पे बताने लगा। बाद में एक वीडियो स्टार्ट हो गया, ये देखिए ये डी सी यू जो था उसका एक वीडियो स्टार्ट हो गया और उसने फिर मुझे यहाँ पे जो हमारी जो बाकी हमारा I R N S S जो है उसके बारे में इंफॉर्मेशन देना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा साकार ऐप के बारे में। I hope जो हमारा आज का क्वेश्चन था साकार ऐप क्या है, ऑगमेंटेड रियलिटी क्या है, वर्चुअल रियलिटी क्या है, ये हमने अभी अच्छे से कवर कर लिया होगा। So thank you so much and have a happy wonderful day ahead. Keep studying. Bye.